हेलो दोस्तों, मैं AKHIL आपके लिए फिर से एक नई स्टोरी लेकर हाजिर हूँ। तो चलिए पढ़ते हैं स्टोरी को और एक नए moral को सीखते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो स्टोरी का नेम है वो दिया गया है the Cunning Crane and the Clever Crab. Cunning का यहाँ पे, अ, अ, क्लेवर चालाक, कनिंग चालाक, हाँ तो यहाँ पे कनिंग का मीन्स आप बोल सकते हो शातिर, ठीक है। The Cunning Crane शातिर, क्रेन सारस, and the Clever Crab, clever चालाक, क्रैब केकड़ा। तो चलिए देर ना करते हुए स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जो स्टोरी है दी, अ, स्टोरी में दिया गया है there was a crane who lived near a pond full of fish. There was a crane, एक सारस था जो, हु का मतलब दोस्तों यहाँ पे कौन से नहीं है, ठीक है, यहाँ पे जो है एज अ रिलेटिव प्रोनाउन ये यूज हो रहा है। किसके लिए? रिलेटिव प्रोनाउन की खासियत ये होती है कि ये नाउन के जस्ट, ठीक है, बगल में होता है। देयर वाज अ क्रेन, एक क्रेन था, ठीक है, जो lived near a pond full of fish, मछलियों से भरे तालाब के पास रहता था। एक सारस मछलियों से भरे तालाब के पास रहता था या रहा करता था। तो चलिए दोस्तों next, but as he was old, जैसे ही वो बूढ़ा हुआ, it was difficult for him to catch them. अब यहाँ पे देम, देम यहाँ पे दोस्तों क्या है? ऑब्जेक्टिव, दे का ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन क्या है? देम। किसके लिए यूज हुआ है? मछलियों के लिए, ठीक है, उन्हें। It was difficult for him, for him Crane के लिए यूज़ हुआ है, सारस के लिए। उसके लिए कठिन हुआ टू कैच मीन्स पकड़ना, देम मछलियों को पकड़ना उसके लिए। देखिए कोई बुढ़ा जो है वो बूढ़ा हो रहा था, ठीक है, बूढ़ा था तो उसको मछलियों को पकड़ने में डिफ़िकल्टी हो रही थी, डिफ़िकल्ट हो रहा था, मतलब उसको पकड़ नहीं पा रहा था, ठीक है। तो क्या किया, चलिए देखते हैं। So he came up with a plan. So इसलिए ही केम अप, केम अप आया, विथ अ प्लान एक योजना के साथ। Standing by the pond, standing by the pond का मतलब होता है दोस्तों standing by the pond, pond के जो है बगल में खड़े होकर के, पास में खड़े होकर के, ही वेल्ड वो चिल्लाया, ही वेल्ड या वो चिल्लाने लगा या वो उसने चिल्लाया, सून जल्द ही, this lake will dry up and no one will survive. ठीक है, ये जो लेक है जहाँ पे आप लोग रह रहे हैं तो वहीं पे बगल में खड़ा होके पॉन्ड, पॉन्ड यहाँ पे इसको लेक बोल दिया गया है, लेक, चलिए नो इशू, ठीक है, उसी पॉन्ड में बोल रहा है वो, this pond will dry up, मतलब ये जहाँ पे मछलियाँ रह रही थी वो क्या होगा, सूख जाएगा, ठीक है, नो वन will survive, ये सारे मर जाएंगे या कोई सर्वाइव नहीं करेगा, ठीक है, कर पाएगा, ऐसा बोल सकते हैं। I will have to live by the river instead. Instead का मतलब होता है इसके बजाय, इसके स्थान पर, ठीक है, या उसको हटा करके इस जगह पर, ठीक है। I will have to live, हमें रहना होगा या हमें रहना पड़ेगा, बाय द रिवर, रिवर के बगल में, इंस्टीड मीन्स इंस्टीड का मतलब यहाँ पे हुआ इस तालाब को छोड़ करके हमें जो है नदी के किनारे रहना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए next, a crab heard, hear की second form, a crab heard him, him crane के लिए यूज हुआ है, सारस को उसने सुना, किसने? अ क्रैब, केकड़ा था, उसने सारस को सुना। Heard him and spread, spread का मतलब दोस्तों होता है फैला देना। Spread word to the fish in the pond, तो जो in the pond fish, the fish in the pond, जो मछलियाँ थी, द फिश पूरी प्रजाति, जो मछलियों की पूरी, इसलिए यहाँ पे द का यूज़ किया, मतलब सारी मछलियों को उसने ये स्प्रेड फैला दिया। ये अपने जो शब्द थे, यहाँ पे वर्ड का मतलब है जो उस सारस ने बोला था उन्हीं शब्दों को इस क्रैब ने, केकड़े ने क्या किया, पूरी मछलियों को पहुँचा दिया मैसेज, ठीक है। फिर दिया गया है दोस्तों द फिश पैनिक्ड। पैनिक का मतलब होता है परेशान हो जाना। पैनिक कहते हैं नहीं, ज़्यादा पैनिक मत हो, सब बढ़िया हो जाएगा, तो पैनिक की सेकेंड फॉर्म है पैनिक्ड। द फिश पैनिक, जो मछलियां ही थी वो परेशान हो गई। And the cunning crane offer to carry them, carry them to the river from the next morning. तो उसने क्या किया, ऑफर किया, उसने क्या ऑफर किया, अपनी पेशकश रखी, या उसने कहा कि क्या करेंगे, वो कनिंग शातिर, कनिंग यहाँ पे चालाक से नहीं बोल सकते हैं, शातिर, शातिर दिमाग लगा रहा था, क्या है देख लो। तो उसने कहा क्योंकि वो बुढ़ा हो चुका था, कैसे कहानी समझ में आती कि वो बुढ़ा हो चुका था और मछलियों को पकड़ नहीं रहा था, इसका मतलब कोई ना कोई माइंड है खतरनाक सा, दैट्स कॉल्ड शातिर, इसको चालाक नहीं बोल सकते, ठीक है। तो उसने शातिर दिमाग लगाया, ऑफर्ड किया to carry them to the river from the next morning. तो वो क्या करेगा, अगली सुबह से सबको जो है वो रिवर तक पहुंचाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। Every day the crane would fly to the river carrying a fish in the back. तो एवरी डे प्रत्येक दिन द क्रेन वुड फ्लाई उड़ता और क्या the river carrying a fish in the back, हाँ वो रोज जो है अपनी पीठ पर, हाँ अप हिस बैक, अपनी पीठ पर लाद करके, मतलब बिठा करके मछली को ले जाता, हम्म, ले जाया करता था या ले जाता था।
He would fly a distance, वो थोड़ी दूर उड़ता था, थोड़ी दूर उड़ा करता था। एंड स्मै स्मैश, पटक देना, स्पैश का मतलब होता है and smash the fish against a rock and kill it. My god, क्या करता था, उसे जो चट्टान है rock and kill it against, उसी पे पटक देता था, ठीक है, उसी चट्टान पे, और उसकी जान ले लेता था मछली की, ठीक है, पटक करके जान ले लेना मछली की, ठीक है। ही फीस्टेड, फीस्टेड आप बोल सकते हो आनंद उड़ाना, खाना, पार्टी मनाना। He feasted on one fish after another. अच्छा, इसी तरह वो एक के बाद एक मछली को वो मज़े किया करता था, खाया करता था, ठीक है, खाता था, मतलब रोज बैक पे ले आए पीठ पे और उसी चट्टान पे पटक दे, और पटकने के बाद क्या करता था, उनको मार के खा जाया करता था। One day it was the crab's turn. हाँ दोस्तों, यहाँ पे दिया गया है क्रैब्स। देखिए क्या होता है, यहाँ पे अपोस्ट्रोफी एस का यूज हुआ है। अपोस्ट्रोफी एस जैसे कभी बोलना हुआ आपको आ, भाई की पैंट ना, तो हम लोग क्या बोलते हैं, ब्रदर्स पैंट्स, है ना, भाई की पैंट। या पापा का वॉलेट, तो क्या बोलेंगे, फादर्स वॉलेट। तो का की के के लिए इस अपोस्ट्रोफी का यूज़ का की के के लिए किया जाता है। लेकिन जब यहाँ पे सजीव की बात की जाए, ठीक है, जैसे क्रैब क्या है यहाँ पे देखिए, क्रैब एक जीव है, कहाँ पे दिया गया ये, ठीक है, क्रैब। तो क्रैब्स टर्न, अब की बार क्रैब्स की बारी थी, क्रैब की बारी, ठीक है। लेकिन दोस्तों अगर नॉन लिविंग थिंग्स की बात की जाए, जैसे कि बोला जाए कुर्सी का पावा, तो हम क्या बोलते हैं दोस्तों, लेग ऑफ चेयर, ठीक है, लेग ऑफ चेयर, ऑफ लगाते हैं काके के लिए। या फैन, पंखे का पर, तो ब्लेड ऑफ फैन, है ना। तो जब निर्जीव चीज के लिए का की के के लिए यूज़ करना हो तो ऑफ का यूज़ करोगे, और जब सजीव पापा का, भैया की, मम्मी की सारी, मदर सारी, है ना, दीदी का मोबाइल, सिस्टर्स मोबाइल, तो ऐसे। क्लियर। चलिए।
तो नेक्स्ट हम, हाँ, क्रैब्स टर्न, उसकी बारी आई। The crane carried the crab on his back and flew towards the rock. चलिए भाई, उसको भी उसने प-, हाँ, बिठा लिया क्रैब को, हाँ, अपने बैक पर, back and flew towards the, towards की तरफ, उसी रॉक की तरफ उड़ा। फिर रॉक्स, बहुत सी चट्टानें थी, उसी चट्टानों की तरफ उड़ा। किसको लेकर के? The the crane carried the crab, crab को लेकर के, ऑन हिज बैक, अपनी पीठ पर, and flew towards the rock, और उड़ा किधर? रॉक की तरफ, जिधर था। व्हेन द क्रैब सा, जब केकड़े ने देखा, क्या देखा भाई? The fish, the fish bones lying under, sorry lying around, वहाँ पे चारों तरफ जो है मछलियों की बोन्स, हड्डियाँ पड़ी हुई थी। ही अंडरस्टूड, वो समझ गया। The crabs, sorry the crane's plan, जो क्रेन, जो सारस का जो प्लान था, ये देखो फिर आ गया ना, देखो यहाँ पे क्रैब्स एपोस्ट्रोफी आया, यहाँ पे क्रेन्स एपोस्ट्रोफी आया, क्रेन भी सजीव है इसलिए एस ऐसे लगाते हैं, ठीक है, अंडर। तो जो सारस का प्लान था वो क्रैब को, केकड़े को समझ में आ गया। He bit the crane on his back, उसने जो है क्रेन को, जो सारस को काट लिया उसकी पीठ पे, on his, sorry on his neck, not a back. हाँ, फिर किया and saved the lives of the others creatures in the pond. हाँ, तो जो और भी अदर, मतलब अदर क्रिएचर थे, अदर जीव थे, कहाँ पे? पॉन्ड के अंदर, तो उन सब की जान बचाई, ठीक है। लाइफ्स, लाइफ्स का मतलब है यहाँ पे जीवन, सेव बचा लेना, ठीक है। तो उस, उसने क्या किया, नेक पे काट लिया क्रैब ने, हाँ, तो गिर पड़ा होगा, मर गया होगा फिर, हाँ। तो उसने क्या किया, सबकी जान बचा ली। तो हाँ दोस्तों, इससे हमें मोरल क्या मिलता है? मोरल सिंपल सा है, बिलीव, है, जल्दी से हमें बिलीव नहीं करना चाहिए, देखना चाहिए था मछलियों को भी, इतना पैनिक नहीं होना चाहिए था। तो वो आगे जो है ना एक दो दिन कि हाँ ये तालाब या लेक है ना ड्राई अप हो रहा है या नहीं। तो चलिए, तो हाँ, रिसेंटली हमें किसी पे बिलीव नहीं करना चाहिए। तो इससे, अ, इस स्टोरी से हमने ये सीखा, हाँ।
Don't believe recently या hurry. Okay, thank you, keep watching और प्लस चैनल को सब्सक्राइब करिए दोस्तों, शेयर करिए और जितना भी कुछ अच्छा हो सकेगा वो कमेंट में बताइए कि और भी क्या अच्छा हो सकता है स्टोरी के साथ। Thank you so much, keep watching my channel.